देखिए, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे datatypes in mongodb. पहला है टेक्स्ट, जो कि स्ट्रिंग्स होती हैं, बुलियन ट्रू या फॉल्स, नंबर देखेंगे अभी। ऑब्जेक्ट आईडी जो कि MongoDB अपने आप क्रिएट कर देता है हमारे लिए, हमने देखा था। आईएसओ डेट, डेट के लिए, टाइम स्टैम्प यानी कि मिली सेकंड्स जो होते हैं वो इपॉक टाइम जो होता है उसके लिए अभी देखेंगे, सब देखेंगे। एरेज, एरेज पता है अपने को। एम्बेडेड डॉक्यूमेंट यानी कि नेस्टेड डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। अब आते हैं नंबर के ऊपर। इंटीजर जो कि 32 बिट होता है, नंबर लॉन्ग जो कि 64 बिट होता है, एंड नंबर डेसिमल जो कि डेसिमल में होता है, ठीक है। ये सभी datatypes हम देखेंगे इस वीडियो में। स्टार्ट करते हैं, मोंगो शेल स्टार्ट करते हैं। एक डेटाबेस बना दिया है एनाजॉम नाम का, इसके अंदर एक कलेक्शन बनाते हैं कंपनी डेटा, और उसमें एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट करते हैं इंसर्ट वन की हेल्प से। क्या जाता है इसके अंदर? इसके अंदर एक जेसन जाती है सिंपली। सबसे पहला नाम डालते हैं, नाम क्या है कंपनी का? एनाजॉम। बहुत बढ़िया नाम है, बहुत बेहतरीन नाम है। तो ये क्या लिखा हुआ है, ये जो इस समय लिखा हुआ है मेरी आंखों के सामने, ये क्या है? टेक्स्ट है। एक और इसके अंदर मैंने डाल दिया क्या, फील्ड is funded. हाँ भाई फंडेड है, फंडिंग मिली है इसको। कितनी फंडिंग मिली है उसकी भी एक फील्ड बना देते हैं। फंडिंग मिली है इसको, देख रहे हो इतनी सारी फंडिंग मिली है, जितनी भी लिखा है मान लेते हैं इतनी फंडिंग मिल गई है इसको। ये क्या है, एक नंबर है, अभी देखेंगे नंबर को, नंबर स्पेशल है, खास है नंबर, देखेंगे। अभी तक देख लिया है टेक्स्ट और बुलियन देख लिया है, नंबर को देखेंगे। फिर क्या पढ़ा था हमने, फिर हमने पढ़ा था नेस्टेड डॉक्यूमेंट। मान लेते हैं एम्प्लॉइज नाम का एक मैं नेस्टेड डॉक्यूमेंट बना रहा हूं, ठीक है, बल्कि एक एरे बना लेते हैं, एक एरे बना लेते हैं एम्प्लॉइज को, जिसमें क्या होगा, लिस्ट होगी एम्प्लॉइज की। विपुल, एज क्या है, एज है 55 साल, ठीक है। और मान लेते हैं एक और एम्प्लॉय है, सिर्फ दो ही एम्प्लॉय है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है अमित, और एज कितनी है, एज है उसकी 78 साल, ठीक है भाई। एम्प्लॉइज हो गए हैं, तो पहला टेक्स्ट हो गया है, then Boolean हो गया है, then number हो गया है, नंबर देखेंगे अभी। फिर क्या है, एक एरे हो गया, ठीक है। और मैं अगर देखूं तो ये एम्बेडेड डॉक्यूमेंट्स भी है, लिस्ट है बेसिकली ये ऑफ एम्बेडेड डॉक्यूमेंट, ठीक है। और जस्ट अभी के अभी मैंने फाउंड की है, ये कंपनी क्रिएट कर रहा हूं मैं बैठे बैठे, ठीक है। तो मैंने क्या न्यू डेट का ऑब्जेक्ट बना दिया है यहाँ पे। ये क्या है, ये एक आईएसओ डेट हो जाएगा यहाँ। आईएसओ बोले तो भैया इंटरनेशनली हम एक्सचेंज कर सकते हैं उसको बिना कोई दिक्कत, ठीक है। एक स्टैंडर्ड रख दिया है हमने, ठीक है, और सभी उसको देख सकते हैं और बोल सकते हैं हाँ भाई 5 ही बज रहे हैं पूरी दुनिया में, ये नहीं कि वहां 5 बज रहे हैं वहां 6 बज रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। मैं चाहता हूं कि exact time stamp to the second मुझे पता चल जाए कि ये कंपनी मैंने कब क्रिएट करी थी, तो मैं लिखूंगा न्यू टाइम स्टैम्प, ठीक है भाई। तो स्ट्रिंग हो गई है, बुलियन हो गया है, नंबर हो गया है, एक क्या हो गया, एरे हो गई है, डेट भी हो गई है एंड टाइम स्टैम्प भी हो गया। एंटर मारते हैं भाई, एक्नॉलेज हो गया है, इंसर्ट हो गया है। देखते हैं क्या इंसर्ट किया, db dot company data dot find करते हैं, देखो क्या आ रहा है। ऑब्जेक्ट आईडी आ गया है जो हमने पढ़ा था, ऑटोमेटिकली जो क्रिएट हो जाती है। इससे पता चलता है किस ऑर्डर में डेटा इंसर्ट किया गया है, कौन सा डॉक्यूमेंट पहले कौन सा डॉक्यूमेंट बाद में इंसर्ट किया गया। ये क्या है, टेक्स्ट है, ये क्या है, बुलियन है। फंडिंग देखो ये आ रही है, ठीक है।
एम्प्लॉइज ये क्या है, एक एरे बन गई है, ठीक है। फाउंडेड ऑन आईएसओ डेट, देखो मैंने बताया था। ये क्या है, फाउंडेड ऑन टाइम स्टैम्प, ये क्या है, एग्जैक्ट टाइम स्टैम्प है। इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ और नेट पे जाता हूँ, लिखूँ इपॉक टू टाइम, तो क्या आज की डेट आ जाएगी टाइम के साथ। ये क्या है, एग्जैक्ट डेट है, देन टी सेपरेटेड, ये क्या है, टाइम है, और ये क्या है, टाइम जोन है। बात करें नंबर की, नंबर का इतना ध्यान रख लीजिए अभी के लिए कि तीन तरह के नंबर होते हैं। क्या, एक होता है थर्टी टू बिट, एक होता है एक होता है सिक्सटी फोर बिट एंड तीसरा होता है डेसिमल, ठीक है। फ्यूचर में एक वीडियो बनाऊंगा सिर्फ नंबर की, उस वीडियो की लिंक आपको इधर मिल जाएगी। अगर आपको देखना है अभी तो अभी क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो टाइम स्टैम्प में एक तो एग्जैक्ट मिली सेकेंड आ रहे हैं, दूसरा क्या है, एक I is equal to one आ रहा है। अगर मान लेते हैं मैं इंसर्ट मैनी कमांड चला रहा हूं तो टाइम स्टैम्प तो सेम होगा, तो डिफरेंशिएट कैसे होगा, कौन सा पहले कौन सा बाद में, तो इस आई से हो जाएगा। ठीक है भाई, तो इस वीडियो में इतना ही। हमने देखा टेक्स्ट देखा, बुलियन देखा, आईएसओ डेट देखा, टाइम स्टैम्प देखा, एरेज देखा, नंबर देखा। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इधर मिल जाएगी और Discord या फिर Instagram की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।